हलो नमस्कार मेरे पैरे बच्चों कैसे हैं आप सभी आज की वीडियो थोड़ा सा लेट है मॉर्निंग में आट भी नहीं दे पाया लेकिन कोई बात नहीं वीडियो जरूर है लेकिन यहां मैं आपको कुछ टॉप टेंस कोमन एरर करवा रहा हूं यहां मैं आपको रूस के ल इससे पहले अब तक मैं नाइन वीडियो में आपको बहुत सारी कॉमन एरर्स करवा चुका हूं आज हम लोग बात करेंगे आगे कुछ संटेसिस की और उनमें आई हूँ कुछ एरर्स की तो रूस वगरा को भी आ दखेगा और मेरे साथ आगे बढ़ेगा चले चलते हैं कर रहा है कि मिस्टर मुकेज भटनागर और कलीग यानि कि मिस्टर मुकेज भटनागर हैं जो कि उसके कलीग हैं यानि कि उसके सहजोगी हैं अभी तक भी मिस्टर मुकेज भटनागर की वर्ब संटेस्टेस में नहीं आई है उसके बाद उसने एक सब्जेट और रख दिया हमने आपको बताया कि जितने sentence में होंगे subject उतनी ही होने चाहिए आपकी वर्ब subject और वर्ब की संख्या दोनों में सेम रहने चाहिए तब जाकर के बाद पूरी बराबरी की होगी लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है यहाँ subject आपके दो है और वर्ब हमारी एक तो यहाँ पर बाद वाले subject को याने कि he को आपको हटाना होगा और sentence हमारा होगा correct अगर हम लोग he हटा रहे हैं तो sentence के b part में हो जाएगी error sentence के a part में ही रहेगी a part हो जाए correct, b part में हो जाएगी error आगे बढ़ते हैं as soon as I will read daily, I will send you the books you have asked for guys मैं आपको एक बार नहीं कहीं बार बता चुका हूँ के एक ही sentence में English grammar में दो modal verb एक साथ नहीं आया करती हैं एक ही sentence में दो modal verb एक साथ नहीं आया करती हैं guys इस sentence में उसने दो modal verb दी हैं एक ये रहा विल, एक ये रहा विल उसके बाद में कैस मैंने आपको इज़ी बिताया है कि sentence में अगर दो मोटरोव जी गई हो तो हमेशा आप लोग if, unless, until, in case, provided, as long as, so long as, when, before, after, whether, इनके बाद वाली मोटरोव भटा देंगे यहां sentence के पहले पार्ट में as soon as आया है, तो यह पहले वाली मोटरोव भटेगी as soon as I read daily, I will send you the books you have asked for, यानि कि sentence के एपार्ट में mistake है आगे बढ़ते हैं guys, कह रहें कि as I see it, he appears to be unreasonable and anxious about pleasing his wife तो guys, यहां sentence में आप बताना है, क्या रहर रहेगी, अगर आप लोग गोर करें तो sentence में पहले as I see it, यानि कि पहला sentence आपका इनके इनके पहला sentence होता है next sentence, he appears, sentence पूरा परजर में चलता है, यानि कि या वर्ब की first term appears, यानि कि वर्ब की first term में say yes, to be unreasonable अब guys, यहां पर sentence में उसने लगाया unreasonable, यानि कि आखरी में आ रहा है a, b, l, e, अगर आखरी में a, b, l आ रहा है तो समझो, यह आपका adjective है, जबकि यह आ रहा है वर्ब के बाद, बच्चो दूसरी बात, यह आपका adjective already खड़ा हुआ है, यहां पर बहुत सारे कारण है कि यह Adverb, पहला कारण, दूसरा कारण कि वर्ब के बाद Adverb आया करता है, तो इस unreasonable को आप लोगों को Adverb बनाना होगा, और guys अगर आपको याद हो, मैंने बताया है कि noun से अगर आपको adjective बनाना है, तो हम लोग लगाते है, यहां यहां पर unreasonable हो जाएगा, और sentence हमारा correct हो जाएगा, यह के sentence के B part में फिलार यहां error दी गई है, I finished my assignment before we reached his wedding with great difficulty because of heavy traffic, तो guys यहां पर sentence आपका जा रहा है before और after की rule पर, यह बहुत important rule है, English grammar के अंदर आपने से कहीं बार पढ़ा होगा, कि doctor के आने से पहले marriage मर चुका था, इस तरह के sentence आपने बहुत बार पढ़ोंगे, the patient had died before the doctor came, उस उसकी साधी में जाने से पहले, तो उसकी साधी में जाने से पहले में अपने assignment में खतम कर चुका था, ऐसी condition बच्चो sentence हमारा before से जुड़ता है, before यहां पर as a conjunction काम कर रहा है, क्योंकि दोनों तरफ warp है, पहली बाद, इससे क्या होता बच्चो before के पहले वाले पार्ट में आ आपकी mistake, क्या कह रहा है, बच्चो कह रहा है कि we were living in Canada for around eight years, guys, यह तो बहुत ही चुच्चा sentence है, sentence के अंदर में आपको बताया है, कभी भी आपको बच्चो सेंस या फोर, ध्यान देना बच्चो च्टोड़ी बात ही जो आपको याद रखनी है, यह च्टोड़ी बात ही time, तो आप sentence में as a helping verb, has been, have been, had been में से कोई एक, plus ing लगाएंगे, हाला कि sentence हमारा परजन में जा रहा है, तो मैं आपे word हटा करके, had been का स्माल करूँगा, और sentence को करूँगा अपने ठीक, यानि के sentence में आपके फिलाल a part में mistake है, since यह four plus time आने से sentence हमारा perfect continuous बनता है, guys, जो मुझ यह head been का स्माल करना था, sentence के a part में ही हो जाएगी आपके mistake, चले चलते हैं, next sentence पर क्या क्या रहा है, क्या रहा है कि the CEO has decided to visit all the departments, यानि कि CEO ने decide किया है, कि वो सभी department में विजिट करेगा, बच्छो, has been के साथ, work की third हो माया करती है, बिकुट ठीक है, two के बाद, work की first हो माया कर करती है, बिकुट ठीक है, all के बाद, पुलूर ना उनाया करता है, बिकुट ठीक है, of the office tomorrow, कल जाएगा, evening, साम में, to review of the situation, अब गैस यहाँ, tomorrow से, आपका काम, कुछ खराब हुआ है, या नहीं, यह चीछ देखने होगे बच्छो आपको, बच्छो एच्छी देखेगा, ज क्योंकि sentence है, बच्छो हमारे पास में, यहाँ पे, tomorrow को लेकर के sentence में has आया है, तो कोई tension नहीं है, बच्छो, यहाँ तक तो ठीक है बाद, जैकिन problem कहां पर है, वो समझ लेजेगा, review of the situation, बच्छो, review जो आपका है, यहाँ इसके बाद ने off लगाया है, जो कि यह गलत है, ब नहीं है, बच्छो, यह बाद में आपको एक बार नहीं, कहीं बार पता चुक हो, जब भी किसी वर्ड के आखरी में, आपका एबल आजाए, वर्ड या फिर, आई, बी, एल, आजाए, आपको उसके साथ में, फिक्स प्रफॉसंट टू का ही इसमाल करना ही, धानक है, मतलब most of the cases, 99% मैं कह सकता हूँ, कि आपका एबल वाले वर्ड के साथ में प्रफॉसंट टू ही होगी, चाह वो किसी भी तरह से एबल आया हो आपका, अगर आखरी में एबल या आईबल है, तो उसके हाथ में टू ही प्रफॉसंट चलेगी, फिक्स, तो यहाँ पे भी विद नही जो लाइफ है, वो लाइफ थी, एक सागा थी, ओफ डेडिकेशन, उनके समर्पन की, इन दा कोस ओफ, मच्चो, डेडिकेशन के साथ में भी आपकी फिक्स परफॉसंट टू चला करती है, इन नहीं, यह भी आपका पूरी तरह से रोंग है, गाईज यह छोड़ उटी इस परफॉसंट है, बच्चो एक दिन में याद नहीं होगी, लेकिन एक दिन याद जरूर होगी, यह भी याद रखे, तो इसके लिए आपको 25 बहुत जुरूरी है, आगे कहा रहा है कि लिसन, लिसन, लिसनिंग टूर रेडियो, बच्चो यहाँ छोड़ी सी गड़बड जब सुनिता आई, जब सुनिता आई, तब आसीस रेडियो सुनना था, तो यहाँ पर संटेंस में जो कह रहा है, आसीस लिसनिंग टूर रेडियो, यहाँ पर रेडियो से पहले बच्चो हम लोग दा का समार करते हैं, औ का नहीं, इन्वेंशन से पहले हम लोग, कोई भी आर्टिकल दा का समार किया करते हैं, तो आपको यहाँ पर और नहीं, दा का समार करना होगा, चलते हैं अपने लास्स सेंटेंस पर, कह रहा है कि वेंद दा प्रोफेसर, आर ओन ऑस्ट्राइक, जब प्रोफेसर स्ट्राइक पर थे, एंड अन्नोर्टिस ऑफ दिस और नोर्टिस जो है इसका गेट पर चुपका जया गया, तो आपको इस दुरूरत नहीं होँआ पर, तो गैस, दे इस नो सेंस तो गो देर, यहाँ जो स्ट्राइक इसमार किया है, सैंस, सैंस के बाद बच्चो, आपका अगर टू भी हो, तो आपको उसके साथ में जिरन का साथ मार करना होता है, नोट फर्स्ट फर्म का, बच्चो, यहां संटेस में, यहां तो टू गो पूरा हटाइए, there is no sense, going there, yes, तो संटेस हो का करट, टू गो हटा करके आपको लगाना होगा, going, ओकी गाइस, तो यह थे आपके, आज के टॉप टैन रूल्स, इनको लिख लि बिलते हैं, आपसे नए वीडियो साथ में, तब तक के लिए, good bye, have a nice day,